Hello everyone, nootan's world D M K आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। आज मैं आप सबों के लिए बहुत ही यमी रेसिपी लेके आई हूँ। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें या बगल में आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फ्रेंड्स, आज मैं जो आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ उसका नाम है shahi tukda recipe. ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है, बहुत लाजवाब होती है और बनने में इसे मुश्किल से पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, इतनी ज़्यादा लाजवाब होती है कि आप इसका स्वाद कभी भूल नहीं पाएंगे। ये किसी रबड़ी मलाई से कम नहीं है, ये किसी रसमलाई से कम नहीं होती है और ना ही ये किसी मलाई रोल से कम होती है। ये खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब होती है और बनने में मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगती है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ब्रेड की स्लाइसेस लिया है। कुछ ब्रेड की स्लाइसेस मैंने यहाँ लिया हुआ है। अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ दो ही लिया है और इसे देखिए इस तरह से कट करना है। इस तरह से देखिए, किसी भी ग्लास के हेल्प से या किसी भी कुकीज़ कटर की हेल्प से आप इसे कट सकते हैं। इस तरह से देखिए डी साइज़ में आपको कट करना है इसे। और ये छोटे साइज़ वाला ब्रेड है, बड़े साइज़ में भी यदि रहे तो आप इसी तरह से कट करें तो बहुत अच्छी शेप आएगी। और आप चाहें तो आप इसे कोई भी शेप में कट कर सकते हैं, ट्रायंगल शेप में भी आप इसे कट कर सकते हैं। और ये जो ब्रेड के पीसेस देखिए इस तरह से सारे बन के रेडी हो गई और जो एक्स्ट्रा पीसेस था उसके मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिया। अब यहाँ पे मैंने पैन गरम किया हुआ है और पैन में मैंने यहाँ पे करीब पाँच छः चम्मच तेल डाल दिया और इस तरह से इसे बस सेलो फ्राई करना है और जल्दी जल्दी इसे पलट देना है। इस तरह से बहुत ही जल्दी बन जाती है ये। इस तरह से देखें, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ सेलो फ्राई किया है। स्वाद में कोई भी अंतर नहीं आएगी, स्वाद वही बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगी इसका। तो इसे मैंने अच्छे से देखिए पलट पलट के इसे सेलो फ्राई कर लिया है। एकदम क्रिस्पी करारी बनती है। और इस तरह से देखिए सभी को मैंने अच्छे से पलट पलट के बना लिया है। तो अब मैं इसे दूसरे प्लेट में निकाल ले रही हूँ। इस तरह से देखिए मैंने दूसरे प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर लिया। और ये देखिए हमारी सभी ब्रेड की स्लाइसेस रेडी है। तो अब मैं यहाँ पे रबड़ी मलाई बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ कढ़ाई गरम किया हुआ है और उसमें मैंने करीब डेढ़ कप दूध लिया है। डेढ़ कप दूध लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेनी है। और इसी से आपकी रबड़ी मलाई बहुत ही जल्दी बन जाएगी और बहुत ही गाढ़ी बनेगी। बस आपको एक ट्रिक्स यूज़ करनी है। और साथ ही मैंने यहाँ पे चार चम्मच चीनी डाल दिया है। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी चीनी घुलने तक हमें इसे अच्छे से चलाना है, अच्छे से उबाल आने तक पकाना है। और दो तीन उबाल आने के बाद मैं इसमें एक ऐसी चीज़ डालूंगी जिससे कि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ी हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी रबड़ी बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए अब इसमें उबाल आने लगी है। तो इसमें देखिए मैं यहाँ पे यहाँ पे देखिए मैंने उबाल आ, आ गया है इसमें। तो अब मैं यहाँ पे ब्रेड क्रम्स, जो भी जो भी ब्रेड का टुकड़ा बचा हुआ था ना, बस उसी का मैंने यहाँ ब्रेड क्रम्स मिक्सर में डाल के पीस लिया है ब्रेड को, और उसी का मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिया। और चार चम्मच ब्रेड क्रम्स इसमें मैंने ऐड कर दिया, ज़्यादा आपको ऐड नहीं करनी है। बस चार चम्मच चीनी, चार चम्मच ब्रेड क्रम्स और डेढ़ कप दूध। बस इसी से आपकी रबड़ी मलाई बहुत टेस्टी, बहुत लच्छेदार बनेगी। देखिए फ्रेंड, अभी इसमें फिर से उबाल आने लगी है और अब हमें इसे लो फ्लेम में ही पकानी है। और यहाँ पे मैं यहाँ पे फूड कलर डाल रही हूँ, आप इसे डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और अब देखिए ये बहुत जल्दी जल्दी गाढ़ी हो जाएगी क्योंकि मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स डाला है और लच्छेदार बनेगी।
तो अभी देखिए मैं यहाँ पर रोज़ एसेंस इसमें ऐड कर रही हूँ।
आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कि आपको जो फ्लेवर पसंद है, इलायची का दाना भी आप इसमें क्रश करके डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे रोज़ एसेंस एक चम्मच लिया है और इसे बस जैसे ही डाला, बस आधा मिनट और बनाने के बाद इसे मैं बंद कर दूँगी। तो अब मैं इसे बंद कर रही हूँ क्योंकि ये अब बन चुकी है। तो देखा फ्रेंड, कितनी जल्दी हमारी रबड़ी बन के रेडी हो गई और बिल्कुल भी देर नहीं लगी। और ब्रेड क्रम्स मैंने इसमें ऐड किया था तो बहुत ही जल्दी गाढ़ी भी हो गई है। तो अब ये जो ब्रेड की स्लाइसेस मैंने फ्राई करके रखा हुआ था, सेलो फ्राई करके, वो अब ठंडी हो चुकी है और ये जो रबड़ी है वो भी ठंडी हो गई है। तो अब मैं इसे इसके ऊपर डाल रही हूँ और इस तरह से देखिए इसे फैलाते हुए डालना है। तो इससे क्या होगा कि मिठाई बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगी। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया और इसे अब मैं गार्निशिंग कर रही हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे इसे सजाने के लिए काजू का को क्रश करके लिया है और कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसे यहाँ पे बादाम को कट करके लिया है और किशमिश। तो ये देखिए मैं अब इसके ऊपर किशमिश भी डाल रही हूँ। तो आप अपने हिसाब से इसे जैसे भी गार्निशिंग कर सकते हैं।
तो ये।
ये हमारी लाजवाब टेस्टी बहुत ही यमी ब्रेड shahi tukda बन के रेडी हो चुकी है। इसका नाम shahi tukda है क्योंकि ये खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब होती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और बहुत ही कम टाइम में बना बन के रेडी हो जाती है। तो अब मैं इसे देखिए एक छोटे से मैंने इसमें इसे बाउल लिया है और उसमें मैं एक रख रही हूँ, डाल रही हूँ। तो उसी तरह मैंने एक ब्रेड का टुकड़ा ले लिया, सेलो फ्राई किया हुआ ब्रेड का टुकड़ा, और उसके ऊपर मैंने रबड़ी डाल दिया और फिर काजू से गार्निशिंग कर दिया। और अब मैं यहाँ पे किशमिश डाल रही हूँ और बस अब ये रेडी है खाने को। तो आप भी इसे बनाइए और इसका मज़ा लीजिए। मुझे विश्वास है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। ये झटपट से बन के रेडी हो जाने वाली मिठाई है और खाने में तो इतनी टेस्टी लगती है कि आप जब खाएंगे तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो आपको ये रेसिपी यदि आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching and see you next. Bye.